हेलो ट्रेडर्स आई होप आप सब बढ़ियें कर रहे होंगे तो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें जैसा कि फ्राइडे को मार्केट गैप अपन हुआ था एराउंड 21,790 के आसपास और उसके बाद मार्केट एक लो 11,139 से लेके 21,750 के जोन में और फाइनली ब्रेक आउट देके उपर के साइड मुमेंटम देता है और उसके बाद मार्केट वापस से जोन में कॉंसॉलीडेट करता है एराउंड जैसे कि आप इस बॉक्स में देख सकते हैं 21,819 से लेके 21,837 के जोन में और उसके बाद मार डेंडल पर हम ट्रेड लेते हैं और हमें लॉस होता है बट उसके बाद से मार्केट में कोई दूसरा सेट अप नहीं बणा और मार्केट ने हमारे ओपर के साइड अच्छा का सा मुमेंटम देता है और मार्केट करते एराउंड 21,920 सेवन का और फाइनली क्लोजिंग देत तो हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो यह है कि अगर मंडे को मार्केट इस हाई के उपर ब्रिक आउट देता है तो उसके एकॉर्डिंग हम ट्रेड करेंगे कॉल के साइट पर और जैसे कि आप देख सकते हैं तो यह लेवल जो है हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा कल के लिए जो यह 21,926 का है और अगर मार्केट निचे के साइट इस लेवल में ब्रेकडाउन देता है 21,827 का तो हम फूर्ट के साइट पर जाएंगे most of the chances हैं कि मार्केट कल सेम जोन में open हो बिना किसी gap up और gap down के according to me और वैसे तो मार्केट कुछ भी हो सकता है और जैसे इस अपसे मार्केट में सेट अपस बनेंगे उस इसापसे हम trade करेंगे तो कल के importance level की बात करें तो कल के लिए most important level उपर के साइट रहेगा 21,926 का और उसके बाद नीची के साइट के level की बात करें तो 21,827 का level काफी important है और उसके बाद ये level 21,770 का काफी important level रहेगा हमारे लिए और जैसा कि market gap up open हुआ था तो हमारे लिए ये level भी काफी important रखेगा 21,716 का और ये हो गए हमारे levels I hope आपको explanation और levels समझ में आ गए होंगे तो मिलते हैं मंडे को live trading house में and think for watching and please don't forget to like, share and subscribe, also share with your friends well, to get more reach, rethink once again